किसान को अभी लब मुआप जादे ताकि किसान और जो केस हुए है दमन किसान पर वो केस किसान सुछाए सर बर्खास करनी चाहिए कुंडा टेक्स नेता टेक्स माफिया टेक्स इंकम टेक्स पॉलिसी क्या होगी फैक्टरी आने का एक तो किसान आप बचे नहीं बटेदार है दयारी मजदूर है बंदभा मजदूर है दो विघा एक विघा डेर विघा एक कठा सवा कठा दस बीस विघा वाले जभिन वाले आप लोग नहीं है पहले तो हमको यह समझना होगा कि जहां से आप जिंदगी बिहार का बनाना चाहते हैं वहाँ सबसे पहले लेंड पॉलिशी को चेंज करना पड़ेगा सबसे जादा प्रॉब्लम बिहार में जमीन अदीगरान है और वो यदि केंदर सरकार हमें मुआपजा नहीं देती है तो विहार सरकार को पॉलिशी चेंज करनी चाहिए एक दूसरी चीज टैक्सेस में विहार सरकार को कंप्लिट रुप से अपने पॉलिशी को लूजर करनी चाहिए टैक्सेस हमारे इतने हैं और उसके बाद जो टैक्स है बिजली टैक्स, रो टैक्स, उंडा टैक्स, नेता टैक्स, माफिया टैक्स, इंकम टैक्स, सेल टैक्स, मतलब इतना टैक्स है कि पूरे भारत की एक फैक्टरी विहार आना नहीं चाहती है 14-15 सालों में 20 सालों से अभी तक सरकार डबल इंजन की थी, एक पुंजी निवेस नहीं हुआ, सर किसको बोलेंगे, PR की GDP का पैसा नहीं मिलता, किसानों को यदि आप 36 लाग, 46 लाग रुप्या भी घाप ने किया, तो 24 लाग मुआप जाफर कैसे आरे, किसानों को आप है, या आपको और इस इलाके में जो किसान जिसके बच्चे कंप्लिट रुप से टेकनिसियन है, कंप्लिट रुप से वो एक बहतर पढ़ाई करके बैठा है, तो उसको आप रोजबार में प्राथ मिल्टा दीजिए, आप दुनिया में बाहर चुठा के लिए आईगा, ले बगल में घटना, बगल में एक मडर, मगर बताया जा रहा है कि सियो जो है, अरे बोलने दो, बोलने दो, सर, मैं पहले उन से न पूछिए, जो लोग यहां इतने बड़े प्लांट में बड़े बड़े नेताओं के माफिया बैठे, लिकन ठासी दिनों सा आप लोग कहा थे बगल में एक बड़ी घटना घटना इन सवालों को करके लगातार हम बिहार के फार्मर्स के इसू पर जब पूरा देश नो मेहना बढ़ा हुआ था, तो ये नो मेहना सबसे पहले बिहार से एक ही आवाज था पपूयार, जब MSP की बात थी तो पपूयार, जब बन पिहार करने हैं सर, किसको दो सी मानते हैं आप इस पूरे मा हखे अवाजा, आप तय कर लिए, तो चएएख का हरा है किसान हम को बरतमान में जो जमीन का है, जो यहां के जोल, आप जिस वक्त हमारी जमीन लग ल्म लाप ने लिआ है, और तिस, और अई तेरा चोदा वाला तो आप तेरा चोदा का नहीं दे करके और आप ये बार-बार आपसे पूचा जा रहा है आप बार-बार करें कि केंदर ने पैसा ने दिया तो जो यहां के senior पदादिकारियों बताएंगे रहे कौन नहीं दिया कौन दिया आप चुप क्यों है अचा लगा यहां के जो नेता है इसको exploitation का जगा बना लिया है यह कंप्रिट ठेकेदारों का लूटने का पैसा हो जाई का पैसा ले जाने का हर परिदार में कोई भी यहां पर जग होगा साधी भी आ होगा यहां से टेक्स ले लो उनका टेक्स ले लो एक आलोचना नहीं करो मैं आपको बहुत किलियर बता दू जिस तरह का बरबरता पुर्न लाथी महलाओं पर चली है या CCTV कैमरा के बारे मुझे नहीं पता था उस थाना प्रभारी ने जितने दिन यहां बिना पद के रह कर पैसा उगाही कर पैसा ले करके जिस तरीके से मापिया और प्लांट के जो और है उसके साथ खरे हो करके किसानों पर दमन किया है उसकी नोक्री बढ़कास्त हो ठिकेदारी तो ठिकेदारी से बरकाम यहां तो सवारा मापिया बंटल और पदादिकारी का रिष्तेदार्मा प्रसासनी का दिकारी क्यों बच रहा है थाना प्रभारी आदेश जिसने दिया क्या लिखित आदे दिया था क्या लिखित आउडर है और जिन लोगों ने जो सिविल करमचारी है वो तो सिविल क्या कर रहे थे इतने दिनों से जो 80 दिनों से मामले को लटीगेशन करवाई जा रहे थे तो कारवाई कंप्लिट रूप से और मैं बार बार कह रहा हूं कि कभी बी एससी पर लड़ाई हम अभी लाठी हम पर चली अ पटना में अभी जो धरना हुआ अमीन वाला उस पर पप्पू यादब को अपने किरफ्तार किया लगातार कभी रोजगार के लिए कभी किसान के लिए लाठी तो ये नहीं चलेगा इसकी पूरी चांच शियाडी से हो और जो जो पदाधिकारी इसमें इंवल्व है वो सब के सब उस पर फायर हो उसका सस्पेंशन हो चाहे कोई पदाधिकारी हो और किसान जिस अधिकार की बाद 14-13-14 की कर रहा है मुआपजा किसान को उसी 13-14 की अधार पर हो और जो बजार बनाने की बाद थी लोकल रोजगार देने की बाद थी और इस इलाके को डवलप करने की बाद की प्लांट उस पर अमल करें और सरकार इसमें समझोता करके किसान को अभी नम मुआपजा दे ताकि किसान और जो केस हुए है ता मन किसान पर वह केस किसान से उठाएगी